नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से मेरे YouTube चैनल technical khetibadi में। आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं दोस्तों, लहसुन की खेती में जो शुरुआती दिनों पर बन रहे कंद को आप किस प्रकार विकसित करें कि वो आखिरी तक दोस्तों सुरक्षित रहे और मजबूत बना रहे। इसके लिए दोस्तों आपको लहसुन की फसल में जो महत्वपूर्ण खाद खाद होते हैं दोस्तों उनको देना ज़रूरी होता है, क्योंकि दोस्तों जो लहसुन की जो फसल होती है उसमें कंद का विकास होता है। तो कंद के विकास के लिए दोस्तों आपको कई अन्य रासायनिक खादों का प्रयोग करना ज़रूरी होता है। और दोस्तों इसके अलावा आपको पौधे की भी देखभाल अच्छी करनी होती है। तो इसके लिए दोस्तों आपको इस वीडियो के माध्यम से एक महत्वपूर्ण खाद के बारे में जानकारी दूंगा, जिससे दोस्तों आपको पहले से जानकारी है या फिर जानकारी नहीं थी, लेकिन दोस्तों जो सही समय होता है उस खाद को देने का वो इस वीडियो के माध्यम से समझेंगे। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं वीडियो को। दोस्तों आपसे एक ही रिक्वेस्ट रहेगी, वीडियो को पूरा अंत तक देखिए ताकि दोस्तों जो आपको जानकारी मिलेगी वो आप सही तरीके से समझ पाएंगे। तो आज की इस वीडियो में बात करेंगे दोस्तों जिस खाद के बारे में मैं आपको जानकारी दूंगा वो खाद है दोस्तों कैल्शियम नाइट्रेट। क्योंकि दोस्तों जो लहसुन की फसल है कैल्शियम नाइट्रेट का उपयोग करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि दोस्तों जो कैल्शियम की मात्रा होती है वह कंद के आकार को बढ़ाती है और साथ ही उसको मजबूत करती है। और दोस्तों उसमें जब छोटा मोटा कंद का विकास होता है उस समय दोस्तों आपको उनमें जड़ों का विकास भी होने लगता है। तो इसके लिए दोस्तों आपको कैल्शियम नाइट्रेट की मात्रा देनी ज़रूरी होती है, जिससे कि दोस्तों जो कंद बनेगा वो बहुत मजबूत बनेगा और साथ ही दोस्तों अच्छा चमकदार बनेगा। क्योंकि दोस्तों जब लहसुन का कंद धीरे धीरे विकसित होता है तो उसमें दोस्तों उसमें छोटी छोटी झिल्लियों का विकास होता है जो आगे बढ़कर दोस्तों एक पर्दे में विकसित होती हैं। तो दोस्तों एक मजबूत कंद बनाने के लिए आपको कैल्शियम नाइट्रेट का उपयोग करना चाहिए। इसके अलावा दोस्तों जो कैल्शियम नाइट्रेट का उपयोग होता है वो पौधे के लिए दोस्तों बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि दोस्तों जो कैल्शियम नाइट्रेट खाद होता है उसमें दोस्तों कैल्शियम और नाइट्रोजन दोनों की मात्रा थोड़ी-थोड़ी पाई जाती है। तो आइए दोस्तों देखते हैं कि आप लहसुन की फसल में कैल्शियम नाइट्रेट का उपयोग किस प्रकार करें और कब करें। दोस्तों आपको कैल्शियम नाइट्रेट खाद का उपयोग करने से पहले दोस्तों लहसुन की जो फसल होती है उसमें दोस्तों आपको निराई गुड़ाई करने की आवश्यकता होती है, क्योंकि दोस्तों जो खरपतवार होते हैं वो कैल्शियम नाइट्रेट की मात्रा उपयोग करके वो वृद्धि करने लगते हैं। तो इसके लिए दोस्तों आपको सबसे पहले ध्यान देना जरूरी यह बात है, लहसुन की जो खेती होती है उसमें दोस्तों आपको सबसे पहले खरपतवार खरपतवार को निकाल कर फेंकना है। दूसरी बात दोस्तों आपको जब लहसुन की फसल में छोटा मोटा कंद बनना शुरू होता है उस समय दोस्तों आपको कैल्शियम नाइट्रेट का उपयोग करना चाहिए। इसके अलावा दोस्तों जब आप कैल्शियम नाइट्रेट का उपयोग करते हैं तो आपको ध्यान देना यह बात है कि आपको सिंचाई पहले नहीं करनी है। दोस्तों जब आप आपकी जो निराई गुड़ाई का काम हो जाए उसके बाद दोस्तों आपको कैल्शियम नाइट्रेट का उपयोग करना है और साथ ही दोस्तों आप यूरिया का भी उपयोग कर सकते हैं। दोनों को मिक्स करके आप अपनी लहसुन की फसल में दे दें ताकि दोस्तों जो यूरिया और कैल्शियम नाइट्रेट का कॉम्बिनेशन अच्छा रहता है। और दोस्तों जो लहसुन की फसल है उसमें कैल्शियम नाइट्रेट की मात्रा की बात की जाए तो दोस्तों आपको एक एकड़ में 10 किलो के आसपास कैल्शियम नाइट्रेट का उपयोग करना चाहिए। इसके अलावा दोस्तों आपको जब लहसुन जब कैल्शियम नाइट्रेट का आप उपयोग करें, इसके अलावा दोस्तों आपको किसी भी दवा या फिर दोस्तों दूसरे खाद का उपयोग नहीं करना चाहिए। और दोस्तों आपको लहसुन की फसल में कैल्शियम नाइट्रेट का उपयोग करने के बाद दोस्तों आपको सिंचाई करने की ज़रूरत होती है। जब आप सिंचाई करेंगे तो लहसुन की जो फसल में कैल्शियम नाइट्रेट का प्रयोग होता है दोस्तों वह बहुत अच्छे तरीके से होता है, क्योंकि दोस्तों जो लहसुन की जड़ें होती है वो खाद को अवशोषित करती है। आशा करता हूँ आपको छोटी सी जानकारी अच्छी लगी होगी। ऐसे ही khetibadi के अन्य वीडियोस देखने के लिए दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके रखें और बेल आइकन को हमेशा ऑन रखें ताकि दोस्तों जो हर नई आने वाली जानकारी आपको सबसे पहले मिल सके। धन्यवाद।